हेलो साथियों, कैसे हो? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। तो आप लोगों के लिए न्यू भर्ती की अपडेट लेके आ गए हैं। बीएसएफ ट्रेडमैन की 1410 पोस्टें निकल के आ रही हैं। अगर आप लोग सिंपल दसवीं पास हो तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। फुल डिटेल से आपको जानकारी देने वाले हैं कब से इसका अप्लाई होगा, इसमें दौड़ कितनी होगी और महिलाओं के लिए कितनी वैकेंसी रखी गई है, कब से फॉर्म ऑनलाइन होगा, सब कुछ बताने वाले हैं। वीडियो पूरा देखें और लास्ट तक देखें। अगर आप लोगों के मन में डाउट है कि ये नोटिफिकेशन जो जारी किया गया तो अभी ये सरकारी रिजल्ट वगैरह पर क्यों नहीं शो हो रहा है, तो वो भी आप लोगों को बताएंगे। कंप्लीट जानकारी देने वाले ये नोटिफिकेशन आपको कहाँ मिलेगा ये भी बताएंगे। तो वीडियो पूरा देखें, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों यहाँ शेयर भी करें। तो यहाँ पर देख सकते हो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसका, और यहाँ पर आप लोग देख भी पा रहे होंगे इसका नोटिफिकेशन। यहाँ पर देख सकते हो government of home minister of affairs की तरफ से ये जारी किया गया है। यहाँ पर देख सकते हो टोटल वैकेंसी कितनी रखी गई, वो भी यहाँ पर 1410 टोटल वैकेंसी रखी गई। अगर बात की जाए यहाँ पर टोटल पोस्टें रखी गई 1343 पोस्टें रखी गई पुरुषों के लिए, और महिलाओं के लिए यहाँ पर कितनी वैकेंसी रखी गई है, यहाँ पर सड़सठ वैकेंसी जो है फीमेल के लिए रखी गई है। बात करते थे कर लेते हैं इसमें आपको जो है से, से कितना मतलब वेतन कितना मिलेगा, तो इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक आपको अलाउंस मिलने वाला है। वहीं यहाँ पर ट्रेड देख सकते हो, इसमें कितनी ट्रेड रखी गई है। यहाँ पर कोबलर की रखी गई है, टेलर की रखी है, प्लम्बर की, पेंटर की, इलेक्ट्रीशियन की, मतलब डिफरेंट डिफरेंस टाइप की पोस्टें रखी हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो वाटर कैरियर कुक की भी माली की हैं और स्वीपर की हैं, वेटर की, बार्बर की भी हैं। तो यहाँ पर सभी आप लोग पोस्ट देख सकते हो, टोटल पोस्टें किसमें कितनी है वो भी आप लोग देख पा रहे होंगे। उसके बाद फीमेल के लिए यहाँ पर जो पोस्टें रखी गई हैं टोटल सिक्सटी सेवन पोस्टें रखी गई हैं। यहाँ पर जर्नल की कितनी पोस्टें हैं वो सब स्क्रीनशॉट वगैरह आप लोग ले सक ले सकते हो। वहीं अगर बात की जाए यहाँ पर फिजिकल, तो यहाँ पर फिजिकल होता है, यहाँ पर आपको जो फिजिकल होता है पाँच किलोमीटर आपकी दौड़ होती है। पाँच किलोमीटर जो किसके लिए पाँच किलोमीटर दौड़ होती है आपकी पुरुषों के लिए। कितना टाइम आपको दिया जाता है, चौबीस मिनट पूरा टाइम दिया जाता है। वहीं अगर बात की जाए सोलह सौ मीटर रनिंग होती है, लड़कियों को कितना टाइम दिया जाता है, पाँच पॉइंट जो है यानी कि साढ़े आठ मिनट टाइम दिया जाता है सोलह सौ मीटर रनिंग करने के लिए लड़कियों को। अब बात कर लेते हैं इसका सिलेबस क्या होता है, जो आपका जो रिटर्न होगा इसमें सिलेबस क्या होता है। तो चार पार्ट से आपके जो है जीके के क्वेश्चन आते हैं, जीके के क्वेश्चन 25 आते हैं। वहीं हिंदी के क्वेश्चन, हिंदी आती है या हिंदी या इंग्लिश दोनों में से एक कर सकते हो, 25 क्वेश्चन आते हैं। वहीं बात की जाए यहाँ पर, बात की जाए यहाँ पर जो आपका आपकी मैथ आती है, मैथ के यहाँ पर कितने क्वेश्चन 25 आते हैं। उसके बाद मैथ के बाद अगर बात की जाए तो रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पर कितने 25 आपका पेपर जो होता है यानी कि 100 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, 100 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे और आपको टाइम मिलता है यहाँ पर 90 मिनट का टाइम मिलता है, डेढ़ घंटे का टाइम मिलता है, 100 क्वेश्चन आते हैं। तो इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर सबसे पहले जो है आपकी दौड़ होती है, यानी कि यहाँ पर क्या होता है आपका पीईटी होती है, यहाँ पर पीईटी होती, दौड़ होती, पीएचडी आपकी हाइट वगैरह नपती। उसके बाद आपका क्या होता है ट्रेड टेस्ट होता है। उसके बाद क्या होता है आपका रिटन एग्जाम होता है। उसके बाद जो है आपका मेडिकल होता है, फाइनल फिर लिस्ट बनती है। वहीं एज की बात की जाए <clears throat> तो एज आपकी अठारह से पच्चीस साल रखी गई, अठारह और पच्चीस के बीच में है तो इसमें अप्लाई कर सकते हो।
अठारह से पच्चीस के बीच में तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। बाकी आपको जो S C S T O B के हिसाब से जो है आपको छूट भी पाँच साल की मिलती है, यानी कि आप तीस साल तक अप्लाई कर सकते हो अगर S S C S T O B C में बिलोंग करते हो। तो अब वहीं बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या आपकी होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपके पास क्या होना चाहिए, सबसे पहले आपके पास जो है टेंथ यानी कि आप दसवीं पास होना चाहिए। सबसे पहली क्वालिफिकेशन आपके पास दसवीं पास होने चाहिए। तो यहाँ पर जो पोस्टें हैं लिख रखी हैं तो यहाँ पर इनको ध्यान से देखें। कारपेंटर हो गया, प्लम्बर हो गया, और यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन हो गया, पेंटर हो गया, ड्राफ्टमैन हो गया, ओ प्लास्टर हो गया, और यहाँ पर टिन स्मिथ हो गया। तो इन पोस्टों के लिए जो है आपके पास सबसे पहले हाई स्कूल होना चाहिए। दूसरा यहाँ पर जो मांगा गया, इन्होंने दूसरे में मांगा है कि टू ईयर का सर्टिफिकेट एक जो होना चाहिए आपके पास, यानी कि जैसे कि आप कारपेंटर हो तो आपके पास दो साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, यानी कि किसी भी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के द्वारा जो है आपको ये दिया गया होना चाहिए, जो जो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद अगर ये ये भी सर्टिफिकेट नहीं तो उसके बाद क्या वन ईयर का सर्टिफिकेट होना चाहिए जो है आप इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के द्वारा या जो गवर्नमेंट से एफिलिएटेड वोकेशनल इंस्टीट्यूट हो वहाँ का एक साल का हो तब भी चल जाएगा। तो ये पोस्ट के लिए हो गया। दूसरी पोस्टें आप ध्यान से सुनें, जो ये दूसरी वाली पोस्टें हैं उसमें क्या आपके पास होना चाहिए, यहाँ पर ट्रेड आपका जो है कोपलर दिया गया है, टेलर दिया गया, बासनमैन दिया गया, बार्बर दिया गया और स्वीपर है, माली है, और यहाँ पर खोजी है। इसके लिए क्या आपके पास होना चाहिए, यानी कि हाई स्कूल तो आपके पास होना ही चाहिए। उसके बाद जो है आपके पास जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए, कौन सा होना चाहिए, तो यहाँ पर देख सकते हो आपने जो है ये ट्रेड वाला आप कहीं से बनवा भी सकते हो। जैसे कि मान लो आपने किया है या नहीं किया तो ये बन भी जाता है, या आपके पास पहले से सर्टिफिकेट है तो आप लगा सकते हो। बाकी कुक वगैरह में ये जो सर्टिफिकेट होते हैं, स्वीपर वगैरह में, तो ये भर्ती अभी भी थोड़े दिन पहले आई थी, आप लोगों को शायद पता होगा। तो उसमें लड़कों ने जो है बनवा के जो है सर्टिफिकेट लगा दिया था, पिछला बनवा लो तो वो भी चल जाता है। इसमें जो इलेक्ट्रीशियन वगैरह के होते हैं ये सर्टिफिकेट नहीं बनते हैं, बाकी कुक और स्वीपर वगैरह के ये बन जाते हैं। तो ये इसकी स्किल रखी गई है। तो सारी डिटेल आपको हमने दे दी है। अब यहाँ पर हाइट फिजिकल देख लेते हैं कितनी आपकी हाइट वगैरह मांगी जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पर आपको बता दें इसके बारे में जो हाइट वगैरह आपकी कितनी ली जाएगी यहाँ पर। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हो स्टैंडर्ड जो आपकी हाइट है, मेल कैंडिडेट जो है, ऑल कैंडिडेट हैं सबके लिए यहाँ पर जो कितनी रखी जाएगी। तो यहाँ पर कम से कम आपकी जो है हाइट होनी चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, चेस्ट आपका जो है सेवेंटी फाइव से जो है सेवेंटी फाइव से सेवेंटी फाइव से अस्सी सेंटीमीटर जो है सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी कि आपकी जो हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट जो है आपका जो है पचहत्तर से अस्सी के बीच होना चाहिए, यानी कि सेवेंटी फाइव जो है आपका सिंपल चेस्ट होना चाहिए सेंटीमीटर। और जो है और आपका जो है फूलना कितना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर आपका फूलना चाहिए चेस्ट, यानी कि अस्सी हो जाना चाहिए। वहीं बात कर लेते हैं <clears throat> जो कैंडिडेट जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं, जैसे कि इन एरियाओं से बिलोंग करते हैं कैंडिडेट।
वहीं अगर फीमेल की बात की जाए, जो फीमेल लड़कियां हैं उनके लिए कितना जो है कितनी हाइट होनी चाहिए, तो 155 सेंटीमीटर हाइट उनकी है तब भी ये चल जाएगा। 155 सेंटीमीटर लड़कियों के लिए कोई चेस्ट नहीं होता है। वहीं बात की जाए मिनिमम हाइट और all candidate belong the schedule tribe, यानी कि जो कैंडिडेट जो है एसटी से बिलोंग करते हैं या एससी से बिलोंग करते हैं, तो सबसे पहले आप लोग शेड्यूल ट्राइब कैंडिडेट यानी कि एससी कैंडिडेट वालों के लिए यहाँ पर हाइट अलग से रखी गई, तो वो ध्यान से सुने। जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं एससी से उनके लिए 160 सेंटीमीटर चेस्ट उनका सेम रहेगा। और यहाँ पर जो 160 सेंटीमीटर जो एससी कैंडिडेट बिलोंग करते हैं उनके लिए हाइट में छूट है, तो उन्हें 160 सेंटीमीटर चल जाएगी। और यहाँ पर बात कर लेते हैं <clears throat> जो एसटी कैंडिडेट हैं उनके लिए जो यहाँ पर हाइट रखी गई है तो उनके लिए एक सौ अट्ठावन सेंटीमीटर ही रखी गई है। और जो बात कर लेते हैं, वहीं बात कर लेते हैं जो नॉर्थ ईस्ट सिक्किम वगैरह से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए 155 सेंटीमीटर और चेस्ट सेम रहेगा। और लड़कियों के लिए यहाँ पर देख सकते हो एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर ही हाइट रखी गई। और जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं कुमाऊँ, गढ़वाली, हिमाचली से और असम से, उनके लिए भी एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और चेस्ट सेम रहेगा। और हाइट में लड़कियों के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर रहेगी। तो लगभग आप लोगों को सभी को हमने यहाँ पर सारी डिटेल बता दी, बाकी आप स्क्रीनशॉट लेके इसको देख भी सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अब बा, बात कर लेते हैं इसका फॉर्म जो है अप्लाई कब से होगा, स्टार्ट होगा। तो अप्लाई अभी जो है इसका नोटिफिकेशन जो बीएसएफ की तरफ से पब्लिश कर दिया गया, इसका आपको इसका जो है आपको बी एस एफ की ऑफिशियल साइट से मिल जाएगा, या हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, वहाँ से इसको आप डाउनलोड कर पाओगे। तो इसका अभी जो है ऑनलाइन की डेट फिक्स नहीं की गई है। इसका जो है दस आठ दस दिन में आठ दस दिन में आपको नोटिफिकेशन जो है ऑफिशियल साइट पर मिल जाएगा और सरकारी रिजल्ट वगैरह पर सब पे आपको मिल जाएगा। वहाँ से इसमें जो है आप फॉर्म ऑनलाइन ही इसमें अप्लाई कर पाओगे। तो इसकी ऑनलाइन डेट अभी जो है फिक्स नहीं की गई, सिर्फ इसका नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया। रियल नोटिफिकेशन है, वैकेंसी जल्द आने वाली है आप लोगों को। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, लेटेस्ट वीडियो आप लोगों को जो भी नौकरियां निकलती सबसे पहले अपडेट मिलती रहेगी। Thank you guys. कोई डाउट वगैरह है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो।